Hello viewers, this is Sanchita है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। ठंड काफ़ी पड़ गई है और आज मैं एक बहुत खूबसूरत से एक डिज़ाइन मैं लेके आई हूँ जो कि दो कलर में मैं आपको बनाई हूँ। ये एक डार्क पीच कलर है और ये एक वाइट है। वाइट में आवल का डिज़ाइन है। ये आप बहुत तरीके से आप कर सकते हैं। एक तो ये ऊन जो है ये मैं सिक्स प्लाई ली हूँ। जितने आप थिक लेंगे उतने आपके डिज़ाइन अच्छे से आएंगे, चाहे आप सिक्स प्लाई लीजिए चाहे एट प्लाई लीजिए। पहली बात ये है। सेकंड ये है कि आप दो कलर में भी कर सकते हैं, एक कलर में भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आपको दो कलर का मैं करके दिखाई हूँ, पर मैं जब सिखा रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ, उस समय मैं एक ही कलर का ऊन से मैंने किए हूँ। तो दोनों टाइप से आप कर सकते हैं। और ये देखिए पीछे में ऐसे टाइप का आ जाएंगे दो का, और ये है आपका फ्रंट पोर्शन। और आप साइज जो है ये मैं अपने हिसाब से की हूँ, जबकि स्वेटर में आप पूरे फ्रंट पोर्शन में कर सकते हैं या सिंगल एक आवल का आप कर सकते हैं। उस सिचुएशन में आप इसको थोड़ा बड़ा भी आप कर सकते हैं। अगर आप मुझे कमेंट्स में लिखिएगा तो मैं आपको नेक्स्ट मैं एक वीडियो बना के आपको दिखा सकती हूँ कि आप इसको कितना बड़ा आप कर सकते हैं। आप मुझे साइज बता दीजिएगा तो मैं आपको दिखा सकती हूँ। और ये चीज़ आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और आपको अच्छे अच्छे वीडियो मैं दे सकूं। आप मेरे साथ साथ कीजिए, आप डिज़ाइन देख के मत घबराइए कि ये बहुत हार्ड डिज़ाइन है। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बहुत इजी डिज़ाइन है। मैं जैसे जैसे स्टेप्स आपको मैं बताते जाऊंगी आप वैसे ही फॉलो कीजिए। और पहले आप आ, मैं अठारह फंदे से मैंने किया, आप भी अठारह फंदे लेके आप कीजिए। और एक बार एक आउल का अगर आप कर लेते हैं तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आप कैसे करके कीजिएगा, दो एक साथ में कैसे कीजिएगा, सिंगल एक साथ में कैसे करेंगे, पूरा चीज आप लोगों को समझ में आ जाएंगे। ये ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये बहुत इजी डिज़ाइन है, लेकिन दिखने में बहुत खूबसूरत है। और आजकल तो आवल आप लोग का ट्रेंड में ही चल रहे हैं, तो ट्रेंडिंग वाले ही है। चलिए शुरू करते हैं।
ये देखिए डिज़ाइन कितनी प्यारी डिज़ाइन है। इसमें मैंने दो कलर का ऊन ली थी, एक डीप पीच कलर के और एक वाइट क्रीमी टाइप के। और जो आंखें और होंठ जो देख रहे हैं इसको मैंने अलग से ब्लैक और रेड कलर से मैंने स्टिच कर लिया था। और ये हमेशा बॉर्डर के बाद एक लाइन सीधा और एक लाइन उल्टा कर लीजिएगा। उसके बाद आप कोई भी डिज़ाइन डालिए, उसके बाद ही आप कीजिएगा तो आपके बहुत अच्छे से डिज़ाइन खिल के आएंगे। और नीचे में देखिए जब मैं फंदे उठाती हूँ तो ये हो जाता है फ्रंट और ये हो जाता है बैक। आपको ऐसे ही आपको समझ में आएगा कि कौन सा फ्रंट कौन सा बैक। ये हो रहा है बैक, और ये हो रहे देखिए नीचे से ये हो रहे फ्रंट। तो फ्रंट के बाद आ, मैं सीधा आ, पूरा बॉर्डर की हूँ और फिर एक लाइन मैंने सीधा की थी जो फ्रंट साइड में है इसलिए सीधा मैंने की थी और उल्टे तरफ़ से एक लाइन मैंने उल्टा की थी। उसके बाद मैंने ये डिज़ाइन में उठाई थी। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। इसको आप अलग साइज़ में किसी में भी आप कर सकते हैं, लेकिन जो मैंने 18 फंदे के जो मैं दिखाऊँगी वो आप मेरे साथ साथ कीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए। बहुत इजी है। चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक अवल का, एक्चुअली में एक अवल आ रहे हैं आठ फंदे की डिज़ाइन, टोटल आठ फंदे में वो है। अब मैं इसमें मैं सोची कि 18 मैं फंदे लेती हूँ। 18 फंदे लेके मैंने पहले सोची कि चार फंदे चार फंदे कर लेते हैं तो बीच में मेरा आठ फंदे नहीं, उससे ज़्यादा आ रहे। तो मैं अगर फाइव फाइव करती हूँ दोनों साइड से तो फाइव फाइव टेन हो गया, तो बीच में मेरा एटीन फंदे आ जाएँगे। ये देखिए टोटल मैं एटीन फंदे मैंने ली थी। अब इसमें से मैं हाँ चार चार करने से ज़्यादा आ रहे हैं, वो देखिए ज़्यादा आ रहे हैं, टेन हो जा रहे हैं। तो मैं यहाँ से फाइव मैं लेती हूँ, दूसरे साइड से भी मैंने फाइव फंदे लेती हूँ, तो फिर बीच में मेरा दो दो चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदे आराम से मेरे डिज़ाइन आ जाएँगे। हाँ तो अब मैं इसको शुरू करती हूँ। और सबसे पहले पहला वाला जो है, पहला फंदा हमेशा की तरह इसको मैं उठा लूँगी। ये लीजिए मैंने दूसरे निडल में उठा लिया। अब मैं बचा चार फंदे, तो चारों को मैं उल्टा करूँगी। तो निडल को मैं आगे से और घुसा रही हूँ, उनको लपेट रही हूँ। ये लीजिए सेकंड, फिर आएँगे हमारा थर्ड, थर्ड फंदे, फोर्थ, फिफ्थ, मतलब पाँच हो गया मेरा आ, ये निकालना। अब मैं उनको, अब मुझे डिज़ाइन भी डालनी है तो उनको मैं पीछे की ओर ले जाऊंगी। सबसे पहले मैं फोर फंदे को वन टू थ्री फोर, ये जो फोर्थ वाला है इसको मुझे एक्चुअली थोड़ा सा मैं खींच ले रही हूँ और ये बाकी तीन वो इधर का निडल में मैं इसको ले रही हूँ, एक दो तीन। और जो फोर्थ वाला फंदे को मैंने निकाल दिया था उसको लेके मैं निडल के आगे से मैं उसको ले रही हूँ, मतलब एक फंदे इधर में आ गया। अब मैं इसको पूरा मैं बुनूंगी और इसको मैं सीधा करूँगी। ऊन को मैंने पीछे कर लिया, भूल गई थी मैं। और फिर ये लीजिए वो फोर्थ वाला जो था ना उसको पहले मैंने एक दो तीन, चार। चार मैंने किया। अब अगेन वो चार को करना है। अब मैं क्या करूँगी, ये पहला वाला फंदे जो है इसको मुझे पीछे में लेके जाना है, तो इसको भी मैं थोड़ा सा मैं खींच रही हूँ ताकि इजी पड़ जाए। आप ऐसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन डर रहेगा कि कहीं फंदे फिसल के गिर ना जाए। तो वन टू थ्री ऐसे उठा रही हूँ और इसको ले जाके अब मैं यहाँ से शिफ्ट कर दूँगी ताकि इजीली मैं उसे आ, बना सकूँ, कोई फंदे गिर नहीं जाएगा। नहीं तो क्या होता है फिर बाद में वो हिसाब में गड़बड़ होती है, गड्ढा हो जाते हैं। वन टू थ्री फोर, लीजिए अपना एट हो गया, एट फंदे। अब देख रहे हैं ना ऊन कैसे करके मैंने इस साइड से और दूसरा साइड से मैंने कर लिया था। अब मैं बाकी का जो फाइव फंदे जो है वो देखिए फाइव फंदे है, उसको मैं अब उल्टा करूँगी। वन, ये ये करने के बाद ना थोड़ा ऊन टाइट हो जाएगा आपका। One two three four five, ये हो गया आपका फाइव। अब ये हो गया था फ्रंट पोर्शन, मतलब पहला वाला, पहला लाइन हो गया डिज़ाइन का। अब मैं सेकंड लाइन में जा रही हूँ, बैक पोर्शन। अब बैक पोर्शन में जा रही हूँ, ये लीजिए। तो पहला फंदा मैंने उठा लिया। अब इसको मैं सीधा करूँगी पाँच, so second, third, fourth, fifth, fifth हो गया बैक पोर्शन में। अब उनको आगे की ओर लेके जाएंगे। अब जो आठ जो फंदे थे उसको मैं अब उल्टा करूँगी, आगे से लेके जा रही हूँ निडल को। वन टू थ्री फोर, आगे से निडल को, हाँ, five six seven eight, eight हो गया। अब उनको मैं पीछे की ओर लेके जाऊंगी। अब मैं सीधा करूंगी फाइव, तो सीधा करने से निडल को पीछे से और घुसाऊंगी। और ये देखिए one two three four five हो गया अपना सेकेंड रो। अब हम जाएंगे थर्ड रो पे। थर्ड रो को बहुत ध्यान से देखिए, <clears throat> थर्ड रो को बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि थर्ड और फोर्थ जो है ये लगातार हमारे एट तक टेन तक चलेगा, सॉरी टेन तक चलेगा, तो इसलिए बहुत ध्यान से देखिए थर्ड रो को।
ये लीजिए, पहला हम उठा लिए हैं और फाइव हमें करनी है, तो ये हो गया पहला उठा लिए, तो फिर ये दूसरा, तीसरा, चौथा एंड फिफ्थ, ये हो गया उल्टा। पाँच हो गया उल्टा। अब मुझे सीधा करनी है आठ, आठ करनी है सीधा, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ हो गया सीधा। अब उनको आगे की ओर लेके जा रहे हैं और इसको मुझे उल्टा करनी है फाइव। चलिए, one, two, three, four, five, five हो गया उल्टा। ये हो गया आपका थर्ड लाइन। अब हम जाएंगे फोर्थ लाइन में। अब फोर्थ लाइन में, फोर्थ लाइन में देखिए सबसे पहले फाइव हमें सीधी करनी है। One, two, three, four, five. फिर हमें उल्टा करनी है एट। अच्छा, ये ध्यान रखिए <clears throat> जैसे हमने थर्ड रो की थी, so third, fifth, seventh, ninth एक जैसा बनेंगे। और अभी जो फोर्थ चल रहे हैं तो fourth, sixth, eight and ten एक जैसा बनेगा। और फिर बाकी का फाइव जो है वो सीधी बुननी है। सो, मैंने क्या बोली थी, थर्ड, फिफ्थ, सेवेंथ, नाइन्थ एक जैसा, fourth, sixth, eight and ten एक जैसा। तो ये हो गया आपका फोर्थ। तो यही वाला हम सेम ऐसे ही हम रिपीट करेंगे। पहला फ्रंट साइड में पहला पाँच हो गया मेरा उल्टा, और फिर एट हो गया सीधा, फिर फाइव हो गया उल्टा। ये हो जाएंगे फ्रंट पोर्शन, और बैक में जस्ट उल्टा हो जाएंगे, जहाँ पर सीधा हो रहा है वहाँ उल्टा और उल्टे के जगह सीधा। ये हो रहे हैं आपका फिफ्थ लाइन। फाइव हो गया उल्टा, और फिर उनको पीछे लेके जाएंगे एंड एट हो रहे हैं सीधा। सॉरी, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है। <clears throat> अगर आप चाहते हैं इस पोर्शन को स्पीड में करने के लिए तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं, क्योंकि डिज़ाइन थोड़ी सी बड़ी है, समझाने में थोड़ा टाइम लग रहे हैं, इसलिए अभी ये फाइव जो है ये मैं उल्टा कर रही हूँ। मेरे गले की आवाज़ भी जा रही है, <clears throat> बहुत ज़्यादा ठंड है।
ये लीजिए <clears throat> ये हो गया आपके फिफ्थ लाइन। हाँ, वो देखिए बॉडी कैसे हो रहे हैं। तो इसमें मैं काउंट करके भी देख सकती हूँ कि मेरा कितने लाइन का हो रहे हैं। अब मैं सिक्स्थ करूँगी, सेम वैसे ही, फाइव हो गया सीधा, <clears throat> फाइव हो गया सीधा और एट हो जाएंगे आपके उल्टे और फिर अगेन फाइव हो जाएंगे सीधे। एक, दो, तीन, चार और एक तो मैंने उठा लिया था और ये बैक का वन टू एट मुझे उल्टा करनी है, तो वही एट हम उल्टा कर रहे हैं। ये हो रहे हैं आपका सिक्स नंबर, सिक्स लाइन हो गया एट। अब मुझे रेस्ट फाइव जो है वो मुझे सीधी करनी है। ये सिक्स लाइन के हो रहे हैं। ऐसे ही मुझे सेवन एट नाइन टेन मुझे करनी है, सेम जैसा मैंने आपको बताई थी। हाँ, ये देखिए ऐसे ही मुझे टेन करनी है। अब देखिए टेन अगर कहीं आपको याद ना रहे तो आप इसे काउंट भी कर सकते हैं कि आपका टेन हुआ कि नहीं हुए। ये देखिए, तो ये सीधे से भी आप इसको काउंट कर सकते हैं, one two three four five six seven eight nine और टेन में था ही बैक साइड से जो मैं लेके आई हूँ। अब मुझे ऊपर का डिज़ाइन करनी है। <clears throat> मतलब इलेवेंथ वाला लाइन में मैं जो फर्स्ट वाला लाइन में की थी सेम वही वाला रिपीट होगा। फर्स्ट वाला अगेन मैं इलेवेंथ लाइन में कर रही हूँ। पहला फंदा उठा लिया, दूसरे को मतलब फाइव, फर्स्ट फाइव मैं उल्टा कर रही हूँ कांटे को आगे से ले जाके। ये देखिए दूसरा हो गया। अब थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, फिफ्थ हो गया। अब सेम वही पहला वाला का जैसा हम करेंगे, उनको पीछे की ओर लेके गए, फोर्थ वाला फंदे को हमें आगे की ओर लेके जानी है। तो हम क्या करेंगे, पहला तीन मैं फंदे को हटा रही हूँ, ले लिया। अब ये फोर्थ वाले को हम थोड़ा सा खींच के यहाँ पर रख रही हूँ और पहला जो तीन जो हमने उठाए थे उस तीन को यहाँ करके वो वाला फेंका हुआ फंदे को आगे की ओर लेके गए और इस पे हमने गुजार लिए। अब ये पूरा चीज़ को हम सीधे बुनेंगे। उन तो पीछे था ही, वन टू थ्री फोर, फोर हो गया। अब फिर अगेन मुझे पहला फंदा दूसरे साइड में लेके जाना है, इसलिए थोड़ा सा उठा लिए और तीन फंदे को मैं दूसरे निडल में मैं डाल रही हूँ और जो फेंकी हुई थी वो वाला फंदा को मैं दूसरे निडल में ला के और ये तीनों फंदे को यहाँ पर रख के फिर मैं सीधी बुनूंगी। ये लीजिए, इसको फिर सीधे में करनी है। One two three four, four मैंने कर दिया जी। देखिए आ गया, थोड़ा सा टाइट हो रहे हैं। ऊन को आगे की ओर करके मुझे पाँच जो था फाइव उसको मुझे उल्टा करनी है। ये लीजिए, one two three four five, ये हो गया आपका इलेवेंथ वाला लाइन, इलेवेंथ लाइन हो गया। अब हम ट्वेल्व लाइन में लेके जा रहे हैं। अब ट्वेल्व लाइन में क्या करूँगी, पहला फाइव हमें सीधी बुननी है। पहला फंदा उठा लिया, दूसरा मैं सीधी बुनूँगी। टू थ्री फोर फाइव सीधा हो गया। अब उनको आगे की ओर लेके जाएंगे और एट फंदे मैं उल्टा करूँगी। One two three four five six seven eight, eight हमने उल्टा कर लिया। अब उन पीछे की ओर लेके जाएंगे और फाइव फंदे मैं सीधे करूँगी। One two three four five, five मेरा सीधा हो गया। अब वो हो गया ट्वेल्व। अब हम थर्टीन में जा रहे हैं, ये देखिए डिज़ाइन आ रहे हैं। अब हम थर्टीन रो में जा रहे हैं। थर्टीन रो में हम क्या करेंगे, पहला फंदा उठा लिए, वैसे ही फाइव तो मेरा उल्टा ही जाएगा। टू थ्री फोर फाइव। अब मैं क्या करूँगी, तीन मैं सीधी बुनूंगी, उनको पीछे की ओर लेके गए, वन टू थ्री, तीन मैंने सीधे बुन लिए। अब दो मैं बिना बुने उसको दूसरे नीडल में मैंने कर लिया बिना कुछ किए। फिर थ्री, वन टू थ्री, ये तीन मैं सीधी बुन रही हूँ। उसके बाद मेरे फाइव मैं उल्टा करूँगी, उनको आगे किए और, और टू थ्री फोर फाइव, हो गया। अब उनको पीछे की ओर करके फिर मैं बैक में जा रही हूँ। ये लीजिए बैक में। अब क्या करेंगे, ये लीजिए पहला फाइव जो है वो सीधा मैं करूँगी, टू थ्री फोर फाइव। अब उनको पीछे की ओर लेके गए। अब तीन मैं उल्टा करूँगी, टू थ्री, और तीन उल्टा करने के बाद दो मैंने उस समय पे वही की थी बिना सिलाई के, ये देखिए उठा लिया। अब बाकी का तीन को मुझे उल्टा करनी है, वन टू थ्री करने के बाद उनको पीछे की ओर और फाइव मुझे सीधी करनी है, one two three four five, five मैंने सीधी कर लिया। अब उसको जैसे मैंने फर्स्ट रो में की थी, इलेवेंथ रो में की थी, सेम वही वाला, ये फिफ्टीन रो हो रहे, फिफ्टीन में भी वही सेम वाला होगा। यहाँ पर फाइव मैंने उठा कर रही हूँ उल्टा, two three four five, five मैंने उल्टा कर लिया। उनको पीछे की ओर लेके जाएंगे और यहाँ से मैं फोर वही करेंगे, पहला वाला को वन टू थ्री फोर, ये वाला को बिना सिलाई के यहाँ पर रख, रख रही हूँ और तीनों को दूसरे निडल में मैं घुसा रही हूँ। और जो फंदे पहले वाले वो वाला फंदे को मैंने की थी फोर्थ वाले को, उसको यहाँ पर ला के अब मैं सीधी बुनूंगी, one two three four, four हो गया। अब फिर ये फंदे को मैं रख दूंगी और तीन फंदे को मैं उठा लूँगी। ये लीजिए वन टू थ्री। अब जिस फंदे को मैंने रख दिया था उसको इस नीडल में डाल के और ये तीन फंदे को इसमें मैं, ताकि अच्छी ढंग से आप कर सके। ये लीजिए अब ये पूरा चीज़ को मैं सीधी बुनूंगी, वन टू थ्री और फोर हो गया। अब उनको आगे की ओर लेके जाएंगे, फिर वही थोड़ा सा टाइट हो गया, उनको आगे की ओर ले जाएंगे। ये देखिए आंखें हो गया, आंखें का जो गड्ढा होते हैं वो हो गया। अब मैं फाइव मैं उल्टा करूँगी, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। फाइव मैंने उल्टा कर लिया। अब इसको मैं पीछे से और लेके जा रहे हैं, बैक साइड का डिज़ाइन का लास्ट ही पार्ट है। और फाइव मैं सीधी बुनूँगी। वन सीधे करनी है, टू, थ्री, फोर फाइव। फाइव मेरा सीधा हो गया। उनको आगे की ओर लेके जाएंगे। एट फंदे मैं उल्टा करूँगी। One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight फंदे हो गए उल्टा। अब मुझे रेस्ट फाइव जो है उसको मुझे सीधी बुननी है। One, two, three, four, five हो गया। ये आपके डिज़ाइन पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। ये लीजिए, ये आपके पूरे डिज़ाइन हो चुके हैं। ये हो गया आपके Owl के डिज़ाइन। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो उधर आके करेंगे और ये जो ट्रायंगल, ये जो जगह है ना, यहाँ पर हम लिप्स के लिए करेंगे। तो ये ब्लैक थ्रेड मैंने लिया, निडल लिया, थोड़ा मोटे वाले जो कारपेट करने के जो निडल होते हैं उसी में से करना है। और यहाँ से मैं इसको मैं नट नहीं कर रही हूँ, उसको मैं खोल के रख रही हूँ क्योंकि बाद में पूरा जब कंप्लीट हो जाएगा तो उस समय हम इसमें नट लगाएंगे। अभी इतना ही करके उनको रख देती हूँ और यहाँ फोल्ड करने के बाद यहाँ से मेरा आके सिंपल घुसाएंगे और निकालेंगे। ये होते हैं सिंपल इसको आंखें बनाना। ये लीजिए, मैंने सिंगल ऊन का इस्तेमाल किया था, आप डबल का भी कर सकते हैं। तो डबल करने से एक ही बार कीजिए, मैं सिंगल से की थी इसलिए मैंने तीन बार मैंने किया। और वहाँ से निकाल के मैंने दूसरे साइड में लेके चली गई। मैं सही कर देती हूँ। अब ये देखिए इधर से मुझे करनी है तो दूसरे आंखें भी कर लूँगी, पर लिप्स का ना मैं कर नहीं पा रही हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी रेड है, तो लिप्स को मेरे लिए थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। रेड में रेड फिर दिखाई नहीं देगा।
तीन करने से थोड़ा ऊंचा भी होते हैं, दिखने में अच्छी होती हैं। और सारे ऊनी, जैसे ये ब्लैक कलर का भी, ये भी सिक्स प्लाई ऊन था, पीछे वाला भी सिक्स प्लाई ऊन, क्योंकि जितना ऊंचा रहेगा उतना डिज़ाइन अच्छे से खिल के आएगा। ये देखिए, अब यहाँ पर हम एक नॉट लगा सकते हैं। अगर चार पांच है Owl तो एक साथ में आप कर लीजिए, फिर नॉट लगाइए। अब लिप्स जो है आपको मैंने दिखा दिया था, ये आ, रेड कलर का ऊन से करना है और ये आ, ये ट्रायंगल जो है यहाँ पर आपको करनी है। क्योंकि मेरे ये रेड रेड दोनों ही रेड हो रहे हैं, इसलिए मैं एक्चुअली कर नहीं पा रही हूँ क्योंकि समझ में भी नहीं आएगा। फिर भी कोशिश कर रही हूँ। ये देखिए, पर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, सारा एक जैसा लग रहा है। ये देखिए, ऊन थोड़ा सा ही बाहर रहेगा ताकि खींचते समय कहीं निकल ना जाए धागा। मैंने बहुत मुश्किल हो रही है क्योंकि कुछ भी पता नहीं चल रहा कौन सा ऊन कहाँ पर है। फिर भी मैं कोशिश तो कर रही हूँ।
घर पे ज़रूर बनाइए और मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइए आप लोगों को कैसा लगा ये डिज़ाइन।